हेलो एवरीबॉडी, आज जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो है lease under transfer of property act. India में हर कोई व्यक्ति फाइनेंशियली इतना सक्षम नहीं होता है कि वो एब्सोल्यूट ट्रांसफ़र कर सके प्रॉपर्टी का। टेम्प्ररी ट्रांसफ़र्स के थ्रू हर कोई व्यक्ति प्रॉपर्टी की राइट को एंजॉय कर सकता है। प्रॉपर्टी को कई तरीक़ों से ट्रांसफ़र किया जा सकता है। जब प्रॉपर्टी को पर्टिकुलर पीरियड के लिए ट्रांसफ़र किया जाता है तो उसे हम lease कहते हैं। lease में इंटरेस्ट को ट्रांसफ़र किया जाता है एक निर्धारित समय अवधि के लिए और यहाँ पर जो प्रॉपर्टी की ओनरशिप है उसे ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। lease में राइट ऑफ पोजेशन को ट्रांसफ़र किया जाता है, राइट ऑफ ओनरशिप को ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है। जो व्यक्ति यहाँ पर ट्रांसफ़रर होता है उसे लेसर बुलाया जाता है और जो व्यक्ति यहाँ पर ट्रांसफ़री होता है उसे लेसी बुलाया जाता है। Transfer of property act 1882 के section 105 से लेकर 117 तक lease को कवर करते हैं। Definition of lease. Lease of immovable property का मतलब होता है राइट टू एंजॉय प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करना। ये एक निर्धारित समय के लिए किया जाता है। ये एक्सप्रेस्ड भी हो सकता है, इम्प्लाइड भी हो सकता है और परपेचुइटी के लिए भी हो सकता है। Transfer of property act का जो हमने लास्ट टॉपिक कवर किया था उसमें हमने कवर किया था रूल अगेंस्ट परपेचुइटी को। उसमें जब हमने एक्सेप्शंस को देखा था तो उसमें से एक एक्सेप्शन था रिन्यूअल ऑफ lease अग्रीमेंट्स। तो यहाँ पर जब प्रॉपर्टी को lease किया जाता है तो वो परपेचुइटी के लिए भी किया जा सकता है। जब भी प्रॉपर्टी को lease पे दिया जाता है तो वो एक कंसिडरेशन के लिए दिया जाता है। यहाँ पर जब किसी व्यक्ति के द्वारा प्रॉपर्टी को lease पे दिया जाता है तो सामने वाला व्यक्ति यहाँ पर प्राइस पे करता है या फिर प्रॉमिस करता है। यहाँ पर जो कंसिडरेशन में प्राइस पे की जाती है वो पैसा भी हो सकता है, क्रॉप्स को शेयर करके भी पे किया जा सकता है, कोई सर्विस प्रोवाइड करके भी दिया जा सकता है या फिर कोई अन्य चीज़ जो कि वैल्यूएबल होती है उसे भी देकर किया जा सकता है। यहाँ पर ये जो प्राइस है उसे पीरियोडिकली दिया जाता है या फिर कुछ स्पेसिफाइड ओकेशंस पे दिया जाता है। यहाँ पर जो व्यक्ति अपनी प्रॉपर्टी को सामने वाले व्यक्ति को इस्तेमाल के लिए देता है वो व्यक्ति लेसर कहलाता है। यहाँ पर जो लेसर होता है वो अपनी प्रॉपर्टी को सामने वाले व्यक्ति को इस्तेमाल के लिए देता है और बदले में जो व्यक्ति लेसी होता है वो यहाँ पर कंसिडरेशन को पे करता है। प्राइस को यहाँ पर प्रीमियम बुलाया जाता है और यहाँ पर जो मनी या फिर क्रॉप शेयर या फिर सर्विसेज या फिर कोई अन्य चीज़ जो कि वैल्यूएबल है उसे रेंट बुलाया जाता है। Essentialsoflease. यहाँ पर जो सबसे पहला एसेंशियल एलिमेंट होता है वो ये होता है कि जो दोनों पार्टीज़ हैं उनका कॉम्पिटेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। lease अग्रीमेंट के लिए जो पार्टीज़ होती हैं उनका कॉम्पिटेंट होना ज़रूरी होता है कॉन्ट्रैक्ट के लिए। जो व्यक्ति यहाँ पर लेसर होता है वो यहाँ पर एंटाइटल्ड होना ज़रूरी है प्रॉपर्टी के लिए और उसके पास एब्सोल्यूट राइट्स होनी चाहिए प्रॉपर्टी की। जब प्रॉपर्टी को lease पे दिया जाता है तो यहाँ पर पोजेशन को ट्रांसफ़र किया जाता है और ओनरशिप को ट्रांसफ़र नहीं किया जाता है।
जब lease के लिए कंसिडरेशन लिया जाता है तो वो रेंट या फिर प्रीमियम के फॉर्म में लिया जा सकता है। लेसी ऐसा व्यक्ति जिसे इंटरेस्ट दिया जाएगा प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र के बाद, उस व्यक्ति को यहाँ पर एक्सेप्ट करना ज़रूरी है lease अग्रीमेंट को। यहाँ पर ट्रांसफ़र के लिए जो भी टाइम पीरियड दिया गया है, जो भी टर्म्स और कंडीशंस हैं, यहाँ पर जो व्यक्ति लेसी है उसे सारी टर्म्स और कंडीशंस माननी होगी। यहाँ पर जो टाइम पीरियड होता है उसे lease अग्रीमेंट में स्पेसिफाई करना ज़रूरी होता है। लेसर चाहे तो इसे रिलैक्स कर सकता है, पर अगर उसकी इच्छा हो तो। अब मान लीजिए जो lease अग्रीमेंट है उसके अंदर टाइम पीरियड को प्रिस्क्राइब नहीं किया गया था, तो ऐसी परिस्थिति में क्या किया जाएगा? section 106 बताता है duration of the lease in the absence of lease agreement को। section 106 कहता है कि जब कॉन्ट्रैक्ट में टाइम पीरियड को मेंशन नहीं किया जाता है तो यहाँ पर lease को ख़त्म किया जा सकता है दोनों में से किसी भी पार्टी के द्वारा। जो भी पार्टी यहाँ पर lease को ख़त्म करना चाहती है वो एक नोटिस इशू कर सकती है क्विट करने के लिए। एग्रीकल्चर और मैन्युफैक्चरिंग पर्पस के लिए जब भी lease पे प्रॉपर्टी दी जाती है तो वो ईयर टू ईयर दी जाती है। यहाँ पर जब भी lease को ख़त्म किया जाना होता है तो यहाँ पर नोटिस दिया जाता है छः महीने पहले। एग्रीकल्चर या फिर मैन्युफैक्चरिंग पर्पस के अलावा अगर किसी अन्य पर्पस के लिए प्रॉपर्टी को lease पे दिया गया था तो यहाँ पर जो lease होती है वो मंथ टू मंथ के लिए होती है। और यहाँ पर जब lease को टर्मिनेट करना होता है तो 15 डेज़ पहले नोटिस प्रोवाइड करना होता है। इस सेक्शन के हिसाब से जब भी नोटिस दिया जाता है तो उसे रिटर्न में दिया जाना ज़रूरी होता है। अगर कभी परिस्थिति ऐसी होती है कि सामने वाले को रिटर्न में नोटिस नहीं दिया जा सकता है तो यहाँ पर जो व्यक्ति की प्रॉपर्टी है उस पर इस नोटिस को लगाया जा सकता है किसी ऐसी जगह जो कि ईजीली विजिबल हो। Execution of lease. Section 107 बताता है कि lease को एग्जीक्यूट किस तरह से किया जाता है। जब किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी को lease किया जाता है एक साल के लिए या फिर उससे ज़्यादा समय के लिए, तो ऐसा सिर्फ रजिस्टर्ड डीड के द्वारा ही किया जा सकता है। इसके अलावा अगर किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी को lease पे दिया जाता है तो उसे रजिस्टर्ड डीड पे भी किया जा सकता है या फिर ओरल अग्रीमेंट के द्वारा भी किया जा सकता है या फिर इसे सेटलमेंट के द्वारा भी किया जा सकता है। अब मान लीजिए अगर आप एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ को lease पे प्रोवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको एक से ज़्यादा डीड्स भी रेडी करनी होंगी। यहाँ पर जितनी प्रॉपर्टीज़ को lease पे दिया जाता है उनके लिए इंडिविजुअल डीड्स को रेडी किया जाता है। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट केस लॉ है Punjab National Bank versus Ganga Narayan. इस केस में कहा गया था कि अगर जो lease है वो ओरल अग्रीमेंट के द्वारा की गई है तो यहाँ पर जो प्रोविज़न है section 106 के उन्हें अप्लाई किया जाएगा। स्वाभाविक सी बात है, अगर जो lease है उसे ओरल अग्रीमेंट के द्वारा किया गया है तो यहाँ पर ज़रूरी ये नहीं है कि जो ड्यूरेशन है उसे फ़िक्स किया जाए, और अगर ड्यूरेशन को फ़िक्स किया भी जाता है तो यहाँ पर वो निर्धारित नहीं कहलाएगी क्योंकि ये ओरल अग्रीमेंट के द्वारा किया गया है।
तो इसलिए यहाँ पर Punjab National Bank versus Ganga Narayan के केस में कहा गया था कि यहाँ पर section 106 अप्लाई किया जाएगा। राइट्स ऑफ लेसर, लेसर का अधिकार होता है कि वो अपने रेंट को रिकवर कर ले, वो रेंट जो कि मेंशन किया गया था lease अग्रीमेंट में। अगर जो लेसी है वो अग्रीमेंट के कंडीशंस को नहीं मानता है तो लेसर के पास में ये अधिकार होता है कि वो अपनी प्रॉपर्टी को वापस ले सकता है। अगर लेसी के द्वारा कोई भी डैमेज किया जाता है प्रॉपर्टी को तो यहाँ पर जो लेसर है वो रिकवरी ऑफ डैमेजेस के लिए अमाउंट मांग सकता है। जैसे ही lease का टर्म टर्मिनेट हो जाता है तो यहाँ पर जो लेसर है वो अपनी प्रॉपर्टी का पोजेशन वापस ले सकता है। Liabilities of the lessor, lessor की ये जिम्मेदारी है कि अगर कोई भी मटेरियल डिफेक्ट है उसकी प्रॉपर्टी में तो उसे उस बात को पहले ही डिस्क्लोज़ करना होगा। ऐसा कोई भी डिफेक्ट जो कि ऑर्डिनरीली कोई व्यक्ति समझ नहीं सकता है। लेसर के द्वारा पोजेशन को हैंडओवर किया जाना होता है लेसी को। लेसी के द्वारा जब कॉन्ट्रैक्ट की कंडीशंस को फुलफ़िल किया जाता है और टाइम टू टाइम रेंट भी पे किया जाता है तो यहाँ पर जब तक lease टर्मिनेट नहीं हो जाती है जो लेसर है उसे इंटरफेयर नहीं करना चाहिए लेसी और उसके पोजेशन के बीच में। राइट्स ऑफ लेसी, अगर lease के टर्म के बीच में कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से जो ज़मीन है वो पहले से ज़्यादा बड़ी हो जाती है अलुवियन की वजह से, तो यहाँ पर जो प्रॉपर्टी बढ़ गई है वो सेम lease के अंदर ही आएगी। अगर प्रॉपर्टी का एक सिग्निफिकेंट भाग फायर की वजह से, फ्लड की वजह से, वॉर की वजह से या फिर किसी भी अन्य कारण की वजह से अगर ख़राब हो जाता है और अब वो जगह लेसी के लिए किसी भी काम की नहीं रह जाती है तो यहाँ पर जो lease है वो वॉइडेबल हो जाती है। पर अगर ऐसा होता है कि लेसी के वजह से ही जो ज़मीन है उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्ट्रॉय हो जाए तो यहाँ पर लेसी को फिर ये बेनिफिट्स नहीं दिए जाएंगे। लेसी अगर lease की गई संपत्ति को रिपेयर करवाता है तो यहाँ पर जो भी कॉस्ट आती है उसे उसके द्वारा डिडक्ट किया जा सकता है रेंट में से। अगर लेसी के द्वारा lease के टर्म के दौरान कोई भी चीज़ अटैच की जाती है प्रॉपर्टी में तो यहाँ पर जब जो lease है वो टर्मिनेट होती है तो यहाँ पर वो अटैच की गई चीज़ को डिटैच कर सकता है। ये लेसी के ऊपर एक ऑब्लिगेशन भी है कि उसको ज़मीन जिस तरह से मिली थी उसे उसी तरह से उस ज़मीन को वापस लौटाना है। अगर यहाँ पर जो lease थी वो किसी निर्धारित समय के लिए नहीं थी और यहाँ पर जो लेसी था वो क्रॉप्स को सो कर चुका था प्रॉपर्टी में, तो यहाँ पर जो लेसी है ये उसका अधिकार है कि जो क्रॉप उसने वहाँ पे सो करी थी वो उस फसल का फ़ायदा उठा सके। लेसी के पास ये अधिकार होता है कि वो जो lease की प्रॉपर्टी है उसको सब lease कर सकता है। लाइबिलिटीज़ ऑफ लेसी, अगर लेसी को पता है कि जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू बढ़ चुकी है और इस बारे में जो लेसर है उसे कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है तो यहाँ पर लेसी को इस बात को बताना होगा लेसर को।
लेसी को निर्धारित समय पर रेंट या फिर प्रीमियम पे करना होगा। लेसी के ऊपर ये ऑब्लिगेशन होता है कि उसे प्रॉपर्टी को मेंटेन करना होता है उसी कंडीशन में जिस कंडीशन में उसे ये प्रॉपर्टी दी गई थी। अगर लेसी को किसी भी एनक्रोचमेंट के बारे में या फिर इंटरफेरेंस के बारे में पता होता है जो कि प्रॉपर्टी पे हो रहा है, तो यहाँ पर जो लेसी है ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि उसे ये बात लेसर को इन्फॉर्म करनी होगी। ये लेसी की ज़िम्मेदारी है कि कोई अन्य व्यक्ति वहाँ पर आके उस प्रॉपर्टी को इस्तेमाल ना करे लेसी के अलावा। इस बात का ध्यान रखना ये भी लेसी की ही ज़िम्मेदारी होती है। लेसर से परमिशन लिए बिना जो लेसी है वो कोई भी परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं बना सकता है lease प्रॉपर्टी पे। Determination of lease, section 111 बताता है डिटर्मिनेशन ऑफ lease के बारे में। सबसे पहले तो जो lease है वो टर्मिनेट की जा सकती है लैप्स ऑफ टाइम की वजह से। जब जो प्रिस्क्राइब टाइम था वो एक्सपायर हो जाता है तो उसके बाद lease भी टर्मिनेट हो जाती है। अगर lease के अंदर कोई कंडीशन दी गई थी कि कोई स्पेसिफिक इवेंट के होने के बाद जो lease है वो टर्मिनेट हो जाएगी और ऐसा कोई स्पेसिफाइड इवेंट हो जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। जब प्रॉपर्टी में लेसर का इंटरेस्ट सीज हो जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। जब जो लेसर और लेसी का इंटरेस्ट है उसे ट्रांसफ़र किया जाता है सेम पर्सन को तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। अगर यहाँ पर लेसर और लेसी के बीच में कोई म्यूचुअल अग्रीमेंट होता है जिसके द्वारा वो चाहते हैं कि जो lease है वो ख़त्म हो जाए तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। जब जो लेसी है वो किसी अन्य प्रॉपर्टी को lease पे ले लेता है तो ये इम्प्लाइड है कि वो lease को टर्मिनेट करना चाहता है। अगर लेसी के द्वारा lease की टर्म्स को ब्रीच किया जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। अगर लेसी के द्वारा जो प्रॉपर्टी का टाइटल है वो किसी अन्य व्यक्ति को दे दिया जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। अगर जो लेसी है वो इंसॉल्वेंट हो जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। अगर यहाँ पर नोटिस टू क्विट दिया गया था और जो नोटिस है वो एक्सपायर हो जाता है तो यहाँ पर जो lease है वो टर्मिनेट हो जाती है। तो आज जो हमने टॉपिक कवर किया वो है lease under transfer of property act, जिसमें हमने कवर किया definition of lease, essentialsoflease, time period of lease, execution of lease, rightsandliabilitiesoflessor and lessee और TERMINATION OF LEASE को।